मसूरी गोलीकांड की उनतीसवीं बरसी पर केंद्रीय पर्यटन एवं रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट मसूरी शहीद स्थल पहुँचे और शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। इस मौके पर सभा को संबोधित करते हुए अजय भट्ट ने कहा।
देखिए, जो यहाँ से काम करते हैं वो कहीं जाएँ वो सफलता पाते हैं। जो बहुत चालाकी से काम करते हैं, मेरा बेटा, मेरी बेटी, मेरा भतीजा, मेरे रिश्तेदार कल को प्रधानमंत्री बने या हमारा ही वर्चस्व रहे, इस तरह से जो मिलते हैं उनकी यूनिटी हो ही नहीं सकती है, क्योंकि सबके उद्देश्य अलग-अलग हैं। जो कल तक एक दूसरे पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाते थे, गरियाते थे, आज वो गलबैया मिला के चल रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि उनका फ्यूचर क्या होगा। अब आप देखते हैं जो माननीय मुख्यमंत्री हैं दिल्ली के, कांग्रेस के बारे में क्या कहा क्या नहीं कहा उन्होंने, भ्रष्टाचारी से लेकर एक एक सबूत देने की कोशिश भी उन्होंने करी आज, लेकिन हाथों में हाथ डाल के घूम रहे हैं जैसे ठंडी रोड में मित्र घूमते हैं। तो ऐसों के कोई भी सामूहिक तौर पर बनाए गए संगठन या एकता उसका मायना नहीं रखता है। सबको एक ही डर है कि मोदी जी अपने लिए तो कुछ कर नहीं रहे हैं, पूरा देश के लिए, बच्चे बच्चे के लिए कर रहे हैं, हमारा तो फ्यूचर खत्म हो गया। क्योंकि लूट खसोट जो हुई थी, एक एक को देख लीजिए कितने बड़े इनके घपले और घोटाले हैं। मोदी जी पर कोई इतना भी दाग नहीं लगा सकता है। तरह तरह की झूठी बातें बोलते हैं, कभी कुछ उछालते हैं, कभी कुछ कहते हैं, लेकिन सदन में अविश्वास प्रस्ताव आने के बाद भी उत्तर सुनने के लिए नहीं रहते हैं, क्योंकि उत्तर आने पर बिल्कुल एकदम से साफ हो जाता, दूध का दूध पानी का पानी हो जाता, पोल खुल जाती, इसलिए पहले ही भाग जाते हैं। यह है असली चेहरा विपक्ष का।